नरक से आये हुए इंसानों के लक्षण। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पृथ्वी पर स्वर्ग से और नरक से लोग आते ही रहते हैं, पर कैसे समझा जाए कि कौन सा इंसान किस लोक से आया है? हमने इसके बारे में part 1 बनाया था और वीडियो पार्ट 2 है। दोस्तों, Markande puran के अनुसार नरक से आए हुए इंसानों के कुछ लक्षण होते हैं। अगर ये लक्षण किसी इंसान में दिख जाए तो आप समझ जाइए कि ये इंसान नरक से आया हुआ है। इस वीडियो से आप आपके आसपास के लोग किस लोक से आए हैं आप जान जाएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर आप अपनी जिंदगी को बर्बाद करना चाहते हैं तो इस चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब मत कीजिए, ऐसे ही रहिए। और पहला है परनिंदा करने वाले। दोस्तों, सदैव झूठी निंदा करने वाला आदमी नरक से आया हुआ होता है। दोस्तों, आजकल 95% लोग दूसरों की निंदा करने में बिजी रहते हैं, खासकर आंटियां ये काम करती हैं। दोस्तों, अगर आप परनिंदा करने वाले इंसान को देखते हैं तो तुरंत उससे दूर हो जाइए। निंदा करने वाला आदमी अत्यंत निचले स्तर वाला इंसान होता है। अगर आप ऐसे लोगों के साथ रहेंगे तो आप भी निचले स्तर वाला इंसान बन जाएंगे, इसलिए ऐसे नारकीय लोगों से दूर रहिए। और दूसरा है उपकार ना मानने वाले। दोस्तों, Markande puran के अनुसार जो लोग एहसान फरामोश होते हैं उनको नरक से आए हुए इंसान समझना चाहिए। दोस्तों, आजकल बहुत से लोग उपकार ना मानने वाले होते हैं, उनके लिए आप जो कुछ भी करें उनको इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। मेरे आसपास बहुत से लोग ऐसे ही हैं। अगर आप ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं तो तुरंत उनको छोड़ दीजिए। एहसान ना मानने वाले लोग कभी भी आपकी भावनाओं को नहीं समझ सकते। ऐसे लोग महास्वार्थी होते हैं। ऐसे लोग नरक से आते हैं और फिर से नरक को ही जाते हैं, इसलिए इस नरकगामी लोगों से दूर रहिए। और तीसरा है परस्त्री या परपुरुष से संबंध रखने वाला। दोस्तों, अपने जीवन साथी को या अपने प्रेमी को धोखा देने वाले लोग नरक से आए हुए होते हैं। दोस्तों, आज लड़के भी ऐसे हैं और लड़कियां भी ऐसे ही हैं। आज आपको सच्चा प्यार ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। सभी लड़के और लड़कियां चरित्रहीन और गंदे बन गए हैं। तो आज 99% लोग नरक से ही आए हुए होते हैं। इसलिए हमें इन चरित्रहीन लोगों से प्यार नहीं करना चाहिए, हमें सच्चे भगवान से प्यार करना चाहिए। और चौथा है भगवान को ना मानने वाले लोग। दोस्तों, Markande puran के अनुसार नास्तिक लोग नरक से आए हुए होते हैं। आज 80% लोग भगवान को नहीं मानते। तो आप अपने आसपास के लोगों को देखकर ये समझ सकते हैं कि कौन कौन नरक से आया हुआ है। आज के हमारे सो कॉल्ड इंडियन यूथ हमारे शास्त्रों को और हमारे भगवान को नहीं मानते और हमेशा विदेशी कल्चर के ही पैर चाटते रहते हैं। तो ये सब लोग नरक से आए हुए होते हैं। और पांचवा है छल कपट करने वाले। दोस्तों, आज दुनिया छल कपट करने वाले लोगों से भरी पड़ी है। आप आज ऐसे ही किसी पर आंखें बंद करके विश्वास नहीं रख सकते। मैंने देखा है कि जब भी लोग सामने बात करने के लिए आते हैं तो उनके मन में कपट ही होता है। ज्यादातर लड़कियां ऐसे होती हैं, पर आज पुरुष भी आज ऐसे ही बनते जा रहे हैं। तो आज कपटी लोगों का ही राज्य है। जहां भी देखो आपको ऐसे लोग आराम से नजर आ जाएंगे। तो हम हमेशा नरक से आए हुए इंसानों के साथ ही रहते हैं। ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य है।
और छठा है दूसरों की खुशियों को छीनने वाले। दोस्तों, दूसरों की खुशियों को देखकर जलने वाले या हक मारने वाले लोग नरक से आए हुए होते हैं। कई बार कुछ लोग दूसरों की खुशियों से जलने लगते हैं और कुछ करतूत करके उनकी खुशियों को छीनते हैं। आज तो आपको ऐसे लोग हर जगह मिल जाएंगे। अगर आपको ऐसे लोग दिखें तो आप समझ जाएं कि ये लोग नरक से आए हुए हैं। ऐसे लोगों से दोस्ती और रिश्ते दोनों भी खतरनाक है, इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहिए। और सातवां है पैसे के लिए हीन काम करने वाले। दोस्तों, आजकल 90% लोग पैसे के लिए कोई भी हीन काम कर देते हैं। आप YouTube के टॉप क्रिएटर्स को देखिए, ये सब नराधमी लोग पैसे के लिए, व्यूज के लिए गंदी गालियां देते हैं, गंदे रिश्ते दिखाते हैं, गंदे सॉन्ग्स बनाते हैं। मूवीज में लड़के और लड़कियां पैसे के लिए अपना शरीर भी दिखाते हैं और गंदे सीन भी करते हैं। तो ऐसे लोग पैसे के लिए अपनी इज्जत को भी बेच देते हैं। तो ऐसे लोग नरक से आए हुए होते हैं, इनको पैसे के सामने और कुछ भी नहीं दिखता। तो ऐसे पापियों से दूर रहिए। तो दोस्तों, इस video में हमने जाना कि नरक से आए हुए इंसानों के लक्षण क्या होते हैं। अगर आपको आसपास ऐसे लोग दिख जाएं तो उनसे दूर रहिए, इसी में आपका कल्याण है। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.